हेलो प्यारे बच्चों बच्चों कैसे हैं आप सभी? I hope कि सभी अच्छे होंगे। बच्चों आज की इस वीडियो में हम क्लास फिफ्थ के सब्जेक्ट मैथमेटिक्स के NAS Test Paper को सॉल्व करेंगे, जो कि नॉर्थ दिल्ली म्यूनसिपल कॉरपोरेशन के द्वारा दिया गया है। तो शुरू करते हैं। क्वेश्चन वन है, Ishan goes to play in the park. Ishan park में खेलने के लिए जाता है। He saw the clock as, उसने घड़ी को इस तरीके से देखा, it means इसमें कितना टाइम हुआ था, four o'clock. The clock was showing, अब क्लॉक में कितना टाइम हो रहा है, फाइव फोर्टी फाइव, शाम का समय है। Time after he return from playing, जब वह खेल कर वापस लौटा। How much time did he spend in the park, उसने पार्क में कितना समय स्पेंड किया, कितना समय बिताया। तो बच्चों फोर से फाइव तक वन आवर और ये वाली फोर्टी फाइव मिनट्स, तो बच्चों इसका थर्ड ऑप्शन सही है, one hour forty five minutes वो पार्क में खेला। अब है question number two, box A में है seven hundred fifty M L oil और बॉक्स बी में है one thousand five hundred M L oil. The oil from both the boxes is poured in the box C. अब इन दोनों बॉक्स का जो ऑयल है इसे सी नंबर के बॉक्स में डाला जाता है। What is the quantity of oil in the box C? तो बच्चों जो सी बॉक्स है इसमें कितना ऑयल हो गया, तो बच्चों इन दोनों का यहाँ पर प्लस कर लेंगे, वन थाउजेंड फाइव हंड्रेड और सेवन हंड्रेड फिफ्टी, तो कितना हुआ two thousand two hundred fifty millilitre oil. तो बच्चों इसका ऑप्शन नंबर थ्री जो है वो सही है, two litre and two hundred fifty millilitre. बच्चों two thousand two hundred fifty millilitre में होते हैं two litre and two hundred fifty millilitre. Next है, अब है बच्चों question number three, Vishal completes three round in a square park of side hundred metre. Vishal जो है हंड्रेड मीटर साइड के स्क्वायर पार्क में, स्क्वायर शेप के पार्क में तीन राउंड लगाता है। And Narendra completes two round in a rectangular park of length one hundred fifty metre and breadth seventy five metre. और नरेंद्र जो है वो एक सौ पचास मीटर लेंथ के और पिछहत्तर मीटर चौड़ाई के एक रेक्टेंगुलर, it means आयताकार पार्क में दो चक्कर लगाता है। Who covers more distance, किसने ज़्यादा डिस्टेंस को कवर किया? तो बच्चों ये पार्क है हंड्रेड मीटर ईच साइड का, तो बच्चों इसकी प्रत्येक साइड है हंड्रेड मीटर, तो कितने का हुआ? तो बच्चों इसकी टोटल जो साइड है वो कितनी है, फोर हंड्रेड मीटर का एक चक्कर, तो उसने तीन चक्कर लगाए, तो बच्चों थ्री से हम फोर हंड्रेड को मल्टीप्लाई करेंगे तो कितना हुआ, twelve hundred metre, it means one thousand two hundred metre.
अब बच्चों यहाँ पर है नरेंद्र ने, नरेंद्र ने जो लगाया है चक्कर वो है 150 मीटर की, तो इसकी क्या है लेंथ है और 75 मीटर की ब्रेथ है। तो बच्चों इधर भी 150 हो गया और इधर भी 75। अब इसे हम प्लस कर लेते हैं तो टोटल कितना इसका वर्ग हो गया 450 मीटर। उसने बच्चों दो राउंड लगाए हैं 450 मीटर के, तो कितने हो गए 900 मीटर। तो किसने ज़्यादा लगाया, विशाल ने। तो बच्चों इसका वन ऑप्शन जो है ये सही है, विशाल। अब है question number four, how many days are there in the month of February 2020। 2020 के फरवरी के महीने में कितने दिन हैं? तो बच्चों यहाँ पर ऑप्शन दे रखे हैं 28 days, 29 days, 30 days, 31 days. तो बच्चों जो लीप ईयर होता है वो प्रत्येक चौथे वर्ष आता है, it means fourth year में आता है। तो हम जो भी ईयर होता है उसे फोर से डिवाइड करते हैं। यदि वह पूरा पूरा कट जाता है तो it means वह ईयर जो है वो लीप ईयर है, यदि नहीं कटता है तो बच्चों वो लीप ईयर नहीं होगा। तो बच्चों यहाँ पर हम 2020 को फोर से डिवाइड करेंगे तो बच्चों ये जो है पूरा पूरा कट रहा है, it means 2020 जो है ये एक लीप ईयर है। तो इसके फरवरी के मंथ में 29 डेज हैं। तो बच्चे इसके सेकंड ऑप्शन पर सही का निशान लगाएंगे। अब है बच्चों question number five, a class has forty student out of which one upon four are girls. एक क्लास में चालीस बच्चे हैं जिनमें से वन चौथाई जो है लड़कियां हैं। How many boys are there in class. तो बच्चों क्लास में कितने लड़के हैं? तो बच्चों इसे हम पहले जो फोर्टी स्टूडेंट हैं इन्हें बराबर चार भागों में बांट लेंगे। तो इनमें से एक भाग जो है लड़कियां हैं, वन फोर्थ। तो बच्चों गर्ल्स हैं वन फोर्थ, बॉयज़ कितने हैं थ्री अपॉन फोर। अब क्या करेंगे, नंबर ऑफ बॉयज़ इसे हम जो टोटल स्टूडेंट्स की संख्या है उससे क्या कर देंगे, मल्टीप्लाई कर देंगे। तो three upon four multiply by forty, तो फोर टेन जार फोर्टी, थ्री टेन जार थर्टी। तो तो बॉयज़ कितने हैं थर्टी। तो बच्चों इसका थर्ड ऑप्शन जो है ये सही है। अब है question number six, Sakshi purchased two shirts of price one hundred fifty rupees each. Sakshi ने दो शर्ट खरीदी जिसमें प्रत्येक शर्ट का मूल्य एक सौ पचास रुपये है। Three trousers of two hundred twenty five rupees each, और उसने तीन ट्राउजर खरीदे जिसमें प्रत्येक का मूल्य है दो सौ पच्चीस रुपये। She pays one thousand rupees to the shopkeeper, वह दुकानदार को एक हज़ार रुपये देती है। How much money will he return to Sakshi by the shopkeeper. अब शॉपकीपर के द्वारा साक्षी को कितने रुपए वापस दिए जाएंगे? तो बच्चों उसने शर्ट खरीदी थी दो, प्रत्येक शर्ट का मूल्य कितना है? 150। तो हम 150 को 2 से मल्टीप्लाई करेंगे तो कितने रुपए हुए? 302 शर्ट के। प्राइस ऑफ 3 ट्राउजर, तो 3 को हम 225 से मल्टीप्लाई करेंगे क्योंकि एक ट्राउजर का मूल्य है, जो वैल्यू है 225, तो बच्चों 3 के हो गए 675। नेक्स्ट है टोटल प्राइस कितने हुए। अब बच्चों हम 300 और 675 को प्लस कर लेंगे तो टोटल वैल्यू कितनी हुई? 975। शॉपकीपर रिटर्न, अब बच्चों शॉपकीपर ने कितने वापस किए? 1000 में से हम 975 को माइनस कर देंगे तो कितने बचे? 25 रुपीज़। तो वह 25 रुपीज़ साक्षी को देगा। तो बच्चों इसका थर्ड ऑप्शन जो है 25 रुपीज़ ये सही है, इस पर निशान लगाएंगे। नेक्स्ट है how many boxes are required to pack 100 balls. If one box can contain maximum 10 balls, यदि एक बॉक्स में 10 बॉल आती हैं तो 100 बॉल रखने के लिए कितने बॉक्सेस की ज़रूरत होगी। तो बच्चों इसके लिए हम क्या करेंगे, 10 का टेबल पढ़ेंगे। 10 10 jar 100, it means 100 balls को पैक करने के लिए 10 बॉक्सेस की रिक्वायरमेंट होगी। तो बच्चों इसका थर्ड ऑप्शन जो है 10, इस पर सही का निशान लगाएंगे। अब है question number 8, 1 dozen contains 12 bananas, एक दर्जन में 12 केले होते हैं। How many dozens are there in 96 bananas, तो 96 बनानाज में कितने दर्जन होंगे। तो बच्चों हम क्या करेंगे, 12 का टेबल जो है पढ़ेंगे। तो 96 कब आता है 12 के टेबल में? 12 एट जार 96, it means 96 bananas में कितने डजन होंगे, 8 डजन्स होंगे। तो बच्चों इसके फोर्थ ऑप्शन पर सही का निशान लगाएंगे। नेक्स्ट है how many triangles are there in the given picture, बच्चे इस दी गई पिक्चर में कितने ट्रायंगल्स हैं। तो बच्चों देखिए सबसे पहले ये बड़ा ट्रायंगल है, उसके बाद बच्चों इसके हाफ करिए 2, उसके बाद ये है 3। अब बच्चों यहाँ पर देखिए ये एक कंप्लीट हो गया 4, उसके बाद बच्चों एक ये हो गया 5 और ये हो गया 6। तो इसमें कितने ट्रायंगल्स हैं, 6। तो इसके थर्ड ऑप्शन पर सही का निशान लगाएंगे। नेक्स्ट है how many acute angles are there in the given picture, दी गई पिक्चर में कितने एक्यूट एंगल्स हैं। तो बच्चों एक्यूट एंगल्स कम बनता है जो कि लेस देन 90 डिग्री होता है, जो कि 90 डिग्री से कम होता है। तो बच्चों आप यहाँ देखेंगे 90 डिग्री से यहाँ पर है एक कम और एक कम है यहाँ पर 90 डिग्री से, तो इसमें कितने एक्यूट एंगल हैं, 2। तो इसके सेकंड ऑप्शन पर सही का निशान लगाएंगे। अब है question number 11, how many horizontal lines are there in the picture given below, नीचे दी गई पिक्चर में कितनी हॉरिजॉन्टल लाइन है। तो बच्चों यहाँ पर देखेंगे कितनी लाइन है, 1 2 3 4 5 6 7, उसके बाद है बच्चों एट और ये है नाइन। अब बच्चों यहाँ पर नाइन पर आप निशान लगाएंगे। यदि बच्चों आप इसे काउंट करते हैं तो नाइन पर लगाएंगे और यदि नहीं काउंट करते हैं तो आप एट पर निशान लगाएंगे। अब है बच्चों question number twelve, Murari goes to school at seven thirty A M. Murari साढ़े सात बजे स्कूल जाता है। He spends five hours in the school. वह पाँच घंटे स्कूल में बिताता है। At what time will he leave the school? तो वह किस समय स्कूल से वापस आएगा? तो बच्चों वह साढ़े सात बजे स्कूल गया तो साढ़े आठ बजे वन आवर हो गया, साढ़े नौ बजे टू आवर, साढ़े दस बजे थ्री आवर, साढ़े ग्यारह बजे फोर आवर और साढ़े बारह बजे फाइव आवर। तो वह घर वापस आएगा ट्वेल्व थर्टी पर। तो इसका थर्ड ऑप्शन सही है। अब है बच्चों question number thirteen, a class has twenty five students. एक क्लास में पच्चीस स्टूडेंट्स हैं। आउट ऑफ दीज इनमें से देयर आर टेन गर्ल्स, इनमें से दस लड़कियां हैं। What fraction of students are boys? तो बच्चों बॉयज़ की जो अंश होगा वो कितना होगा? तो क्या करेंगे बच्चों, जो क्वांटिटी है स्टूडेंट्स की ट्वेंटी फाइव है, इसे हम बराबर पाँच हिस्सों में बांट लेंगे। तो बच्चों हम इस तरीके से बांटेंगे। अब इनमें से कितनी लड़कियां हैं? टेन, तो फाइव और फाइव टेन। तो बच्चों इसके दो हिस्से जो हैं वो लड़कियां हैं। अब बचते हैं बच्चों ये बॉयज़। तो बॉयज़ कितने हैं? फिफ्टीन। इट मीन्स, तो इसे हम किस तरीके से लिखेंगे फ्रैक्शन में? थ्री अपॉन फाइव, यानी कि तीन हिस्से जो हैं पाँच में से वो बॉयज़ हैं। तो इसका सेकंड ऑप्शन जो है ये सही है। अब बच्चे question, answer the questions given below according to table of the weather of minimum and maximum temperature. बच्चों यहाँ पर नीचे टेबल के अकॉर्डिंग वेदर का जो मैक्सिमम और मिनिमम टेम्परेचर है वो बताना है। तो बच्चों मिनिमम टेम्परेचर है संडे को ट्वेंटी फोर, मैक्सिमम टेम्परेचर है फोर्टी, मंडे को मिनिमम टेम्परेचर है ट्वेंटी वन, मैक्सिमम है थर्टी सिक्स, ट्यूसडे को मिनिमम है ट्वेंटी फाइव और मैक्सिमम है फोर्टी वन, वेडनेसडे को मिनिमम टेम्परेचर है ट्वेंटी थ्री और मैक्सिमम है forty two. Now question is which day has minimum temperature? किस दिन सबसे कम जो है वो टेम्परेचर था? संडे, मंडे, ट्यूसडे, वेडनेसडे। तो बच्चों यहाँ पर देखिए सबसे कम कब है, कौन सा है? ट्वेंटी वन है, तो किस दिन है? मंडे को। तो बच्चों इसके सेकंड ऑप्शन पर सही का निशान लगाएंगे। नेक्स्ट है which day has maximum temperature, किस दिन जो है सबसे अधिक टेम्परेचर है? तो यहाँ पर देखिए बच्चों forty, thirty six, forty one, forty two, तो सबसे ज़्यादा जो है कौन सा है? फोर्टी टू। तो किस दिन है? वेडनेसडे को। तो बच्चों यहाँ पर ऑप्शन है संडे, मंडे, ट्यूसडे, वेडनेसडे। तो इसके फोर्थ ऑप्शन पर सही का निशान लगाएंगे। Students, if you like this video, please like and share, and if you are new on this channel, please subscribe the channel. Thank you.